नमस्कार, मैं शारदा पांडे आसान जिंदगी किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूं। आज मैं बसंत पंचमी पर्व पर माता सरस्वती जी का पूजन करके दिखाऊंगी और जो छोटी मोटी कथाएं हैं बसंत पंचमी से संबंधित वो भी मैं आपको बताऊंगी। माता सरस्वती जी का आज उत्पत्ति हुआ था, यानी कि जन्म उनका मनाया जाता, जन्म दिवस मनाया जाता है। माँ सरस्वती जी का रचना भगवान ब्रह्मा जी ने किया था और माँ सरस्वती जी ब्रह्माणी हैं, ब्रह्मा की ब्रह्माणी हैं। माता सरस्वती जी को संगीत का देवी भी माना जाता है, संगीत की देवी हैं माता, और माता ज्ञान की देवी हैं। ब्रह्मा जी माँ सरस्वती का उत्पत्ति इसीलिए किए कि सुबुद्धि लोगों को मिल सके। सब देवियां हैं, माँ लक्ष्मी धन की देवी हैं, माँ दुर्गा शक्ति की देवी हैं, इसी प्रकार से सब देवियां थीं। तो माँ सरस्वती की उत्पत्ति ज्ञान के लिए ब्रह्मा जी ने किया। माँ सरस्वती जी का पूजन आठ साल के बच्चे से लेके अस्सी साल के वृद्ध तक को भी करना चाहिए। ये ज्ञान की देवी हैं। जैसे कि छोटे छोटे जो बालक हैं, तमाम हम पत्रिकाओं में समाचारों में सुनते हैं, कोई कोई बालक इतने तीव्र बुद्धि के होते हैं कि वो उनके उनके सामने बड़े बड़े लोग, मतलब उनको कम लगता है कि हमारी बुद्धि इसके सामने कम क्यों है। तो ये सब कभी न कभी किसी न किसी जन्म में भी माता का तपस्या ही करके ये प्रकट इनको मानता है, मतलब प्रकट हुए हैं ऐसे लोग जो तमाम ज्ञानी ध्यानी हैं, वो माँ का ही आशीर्वाद से उनको ये ज्ञान, विलक्षण बुद्धि होती है जिनके अंदर, ये माता का पूजा से ही होता है। तो जैसे कि तमाम बच्चे इंटरव्यू वगैरह में जाते हैं तो अच्छी जो प्रश्नों के उत्तर दे पाते हैं, तो बुद्धि को शुद्ध, तीक्ष्ण और कुशल बुद्धि जिनको बोलते हैं, माता का पूजन करने से मिलता है। सबको पूजन करना चाहिए माँ सरस्वती जी का। ऐसी मान्यता है कि त्रेता युग में भगवान श्री रामचंद्र जी आज के दिन ही माता सेवरी के आश्रम पहुंच के माता जी के, सेवरी जी के हाथों से माता का झूठा जो बैर होता है वो आज के दिन ही भगवान श्री रामचंद्र जी खाए थे। भगवान श्री कृष्णचंद्र जी भी माता सरस्वती जी का विधिवत पूजा करते थे बसंत पंचमी के पर्व पर। उसी तरह से माता, जैसे कि आप किसी को गाते सुनते हैं तो बोलते हैं इनके कंठ में सरस्वती जी का वास है, तो इसी प्रकार से माँ सरस्वती का पूजन करने से कभी कभी बच्चे छोटे होते हैं, आज बड़े सयाने होते हैं, कुछ भी बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हर तरीके से वो ज्ञानी ध्यानी होते हैं, पर वो कभी कभी ऐसे ही बात कहीं कहीं बोल देते हैं जो काफ़ी लोगों को बुरी लग जाती है। इन्हीं सब से बचने के लिए माता के शरण में रहना चाहिए, इनका पूजन विधिवत करना चाहिए और माता से सब जो आपको चाहिए वो मांगने के साथ साथ ज्ञान सबसे पहले मांगिए। अगर लोगों के अंदर ज्ञान हो जाए तो जो सारे जो और संकट हैं वो दूर हो जाएं। बात से ही हर चीज़ शुरू होता है, प्रेम, लड़ाई, द्वेष, राग जो भी होता है आदमी के बात से ही, अच्छी और बुरी बात से ही होता है। तो माता से ज़रूर आशीर्वाद लें कि माता हमारे बच्चे से लेकर जो बड़े हैं बूढ़े हैं वो सब के अंदर आप वास करो, इनको सुबुद्धि दो, इनकी बुद्धि जो है वो विलक्षण हो, हर जगह है अपने ज्ञान से अपने बातों से सबका मन जीते। उसी तरह से माता का जो पूजन है वो तो मैं आपको करके ही दिखाऊंगी। तो माता का पूजन में जैसे कि नवरात्रि वगैरह में पूजन करके हम कन्याओं को खिलाते हैं, तो माँ सरस्वती के पूजन में ही बसंत पंचमी के पूजन में भी छोटी छोटी कन्याओं को, पाँच से सात साल की कन्याओं को बुला के उनको मीठा चावल जो कि केसर युक्त बनाया जाता है, पुराना चावल रहे तो उसको आप किसी भी पात्र में जो पकाएं तो पकाने के बाद उसमें थोड़ा सा केसर ऊपर से डाल के और थोड़ा सा घी और थोड़ा शक्कर डाल के उसको कन्याओं को ज़रूर खिलाएं, या तो पीला हलवा ज़रूर बनाएं। सारे सामग्री जो ऋतु फल वगैरह होते हैं वो भी चढ़ाएं और सारे सामग्रियों के चढ़ाने के बाद ये हलवा और जो मीठा चावल है ज़रूर चढ़ाएं। उसी प्रकार से जब हम स्नान करें तो बसंत पंचमी के दिन हल्दी डाल के स्नान करें, विधिवत पीला वस्त्र धारण करके पूजन करें और पीला ही आसन माता के लिए और अपने लिए भी बिछाएं। पीले वस्तुओं को जितने भी पीले जैसे फल, फूल, वस्त्र, यहाँ तक कि जो श्रृंगार की सामग्री होती है, जैसे हम हलषष्ठी में पीले वस्त्रों को चढ़ाते हैं, माता को पीले श्रृंगार के सामान चढ़ाते हैं, उसी प्रकार से माँ सरस्वती जी के पूजन में पीले वस्त्रों को और पीले श्रृंगार के सामान जैसे पीली चूड़ी, पीली कंघी और जो भी चुंदरी या साड़ी वगैरह होती हैं माता को जरूर चढ़ाएं पीले। इनको दान देने की आवश्यकता नहीं है, जैसे हम चढ़ा के दान देते हैं, किसी किसी पर्वों में ऐसा होता है कि चढ़ा हुआ वस्त्र को हम दान देते हैं। तो इस जो जैसे कि महालक्ष्मी का पूजन का मैं बताती हूँ, वैभव लक्ष्मी के जो एपिसोड बताई हूँ उसको भी बताई हूँ। ये सब पूजन में ये जो सामग्री है आप खुद इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने बहन बेटियों को, बहू को दे सकते हैं। जो मिष्ठान वगैरह मैं आपको पूजन करके बताऊंगी जो चढ़ाएंगे, इसको आप अपने आस पड़ोस जैसे कि बायना बांटते हैं उस तरह से आप बांट सकते हैं, घर में बांट सकते हैं और ब्राह्मण को भी दान दे सकते हैं। लेकिन पूर्णता जो सामग्री होती है उसको हर सामग्री को दान देना नहीं है, आप अपना श्रृंगार का सामान और साड़ी वगैरह अपना यूज कर सकते हैं। तो मैं माँ सरस्वती जी का पूजन आपको करके दिखाऊंगी। ये बसंत पंचमी का जो मुहूर्त है, बसंत पंचमी के दिन कोई भी शुभ कार्य बिना मुहूर्त देखे किया जा सकता है। ये तिथि अक्षय तृतीया की तरह ही शुभ मानी जाती है कि इस दिन कोई भी मुहूर्त नहीं देखा जाता। गृह प्रवेश हो, सगाई हो, मुंडन हो, कुछ भी हो, इस दिन बिना मुहूर्त देखे किया जा सकता है। बच्चों का जो विद्या प्रारंभ कराते हैं वो आज के दिन ही कराते हैं, बहुत शुभ माना जाता है। बच्चों को जैसे कि पहली बार उनको लिखना पढ़ना जैसे सिखाना है तो ये माताएं करती हैं, एक अनार की कलम पहले से ले लेते हैं, कहीं अनार हो तो उसका छील के बना लेते हैं, और एक लाल स्याही यानी कि लाल कोई भी ऐसे पाउडर अगर आते हैं पूजन के लिए उसको घोल के, तो बच्चे से अपना हाथ उसका छुआ के पकड़ा के दो चार अक्षर जो कि ग अक्षर पहले लिख के फिर उसके बाद बाकी अक्षर लिखना चाहिए, क अक्षर पहले नहीं लिखा जाता। इसी प्रकार से विद्या प्रारंभ के लिए ये मुहूर्त बहुत ही अच्छा है। और इस मुहूर्त को, ये बसंत पंचमी को अबूझ मुहूर्त भी कहते हैं इसको। जैसा कि मैं बताई कि अक्षय तृतीया की तरह ही ये बहुत ही शुभ माना जाता है, इस दिन कोई भी काम किया जा सकता है। तो मैं आपको पूजन करके दिखा रही हूँ विधिवत। आप अपने घर में बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, कोई भी हो, सब पूजन करें या कोई एक पूजन करे तो माता का आरती कराने के लिए सबको उपस्थित होना चाहिए। और सब ये माता से ज्ञान का दान मांगे कि माता सबको ज्ञान दो। जो कुबुद्धि है, जो खराब बुद्धि है, जो षड्यंत्र करते हैं किसी को दुख पहुंचाने के लिए, कुछ करने के लिए, ये सब नहीं, सुबुद्धि, जैसे कि ऋषियों को माता सुबुद्धि देती हैं और तमाम वो लोगों को भला करते हैं, इस प्रकार से सुबुद्धि का माता से मांग करना चाहिए। मैं आपको पूजन करके दिखा रही हूँ। मैं आपको माँ सरस्वती जी का पूजन करने बता रही हूँ, आप ध्यान से देखिए। पहले आपको ये चौकी है, पीला कपड़ा है, इसको चारों तरफ इसमें हल्दी लगा लिए हैं शुद्ध करके, और माँ को चुंदरी ओढ़ा लिए हैं। मैं आपको अष्टदल कमल बनाना बता रही हूँ। जैसा कि मैं पहले अष्टदल कमल का एक वीडियो डाल चुकी हूँ, आप उसको भी देख सकते हैं। तो माँ सरस्वती जी को हर चीज़ पीले रंग का होना चाहिए, इसलिए ये पीला चावल हम लिए हैं अष्टदल कमल बनाने के लिए। और इसी पर हम कलश स्थापना करेंगे। तो अष्टदल कमल बनाने का सबसे सरल विधि है, एक बराबर आप आठ डंडी बना लीजिए, बस अष्टदल कमल तैयार है। इसको सिर्फ ऐसे करना है। और माता के पूजन में सब पीले चीज ही चढ़ते हैं, तो इसलिए हम पीले चावल का अष्टदल कमल बना के आपको दिखा दिए, ये तैयार हो गया। और जैसा कि ये कलश हम पहले से तैयार करके रखे हैं, इसलिए कि इसमें काफ़ी समय लगता है। इसमें गंगा जल, साधारण जल और हल्दी और सुपारी और एक सिक्का डला हुआ है। और ये सर्व औषधि है जो कि मैं सब देवियों को पूजा में इसको डालती हूँ। देवियों को पूजा में सर्व औषधि अनिवार्य है, कलश में इसको डाला जाता है। तो मैं इसको आपको अलग से दिखा रही हूँ कि पूजा दुकान में मिल जाता है, आप सर्व औषधि जरूर लाइए और देवी पूजन में कलश में इसको जरूर डालते हैं। कलश में जैसे मैं आपको ये दिखा रही हूँ, ये पत्तियों को भी आप विधिवत सजाइए, इनको धो के, जैसे हल्दी, कुमकुम, होली पर जो अबीर वगैरह लगाते हैं, ये गुलाल है, गुलाल भी लगाना चाहिए। बसंत पंचमी के पूजन में गुलाल भी माता को चढ़ाया जाता है। तो इन सब से अच्छी तरीके से हम इनको तैयार कर लिए हैं कलश को। आप कलश स्थापना आसान जिंदगी में सर्च करके भी देख सकते हैं। उसके बाद हम गणेश जी और माँ गौरी का स्थापना भी करते हैं। ये पान की पत्ती है। किसी भी पूजन में गौरी जी और गणेश जी का स्थापना अनिवार्य है, हम करते ही हैं, क्योंकि बसंत पंचमी का पूजन है, इसलिए हल्दी निर्मित माँ गौरी को बनाए हैं। गाय के गोबर से भी बना सकते हैं, पर बसंत पंचमी के पूजन में हम हल्दी से बनाए हैं। ये सुपारी है, इसमें हम कलावा लगा के ये भगवान श्री गणेश जी को हम प्रकट करते हैं। और ये भगवान श्री गणेश जी हैं, इनकी भी पूजन हम विधिवत माता गौरी के साथ करते हैं। तो आप ऐसे स्थापना करिए माता गौरी के साथ भगवान श्री गणेश जी को। उसके बाद हम इन देवताओं को स्नान कराएंगे। आपको मैं विधिवत पूजा बता रही हूँ, इसी तरीके से आप माँ सरस्वती का पूजन करिए। ओम माँ सरस्वती नमः, ओम माँ सरस्वती नमः, ओम माँ सरस्वती नमः, ओम श्री कलशाय नमः, ओम श्री कलशाय नमः, ओम श्री कलशाय नमः, ओम माँ गौरी नमः, ओम माँ गौरी नमः, ओम माँ गौरी नमः, ओम गंगणपते नमो नमः, ओम गंगणपते नमो नमः, ओम गंगणपते नमो नमः। हम भगवान जी को स्नान करा दिए हैं और हम दीप भी प्रज्वलित करते हैं। यहाँ थोड़ा सा चावल रख के दीप हम देवी देवताओं को जब भी जलाते हैं तो जो उसमें बाती रहती है वो एक बाती नहीं रहती है, उसमें हम दो बाती डाल के जलाते हैं। और ये तिल का तेल है, आप शुद्ध घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं दीप जलाने के लिए। तो दीप हम जला देते हैं। ओम माँ सरस्वती नमः, ओम माँ सरस्वती नमः, ओम माँ सरस्वती नमः, ओम गंगणपते नमो नमः, ओम गंगणपते नमो नमः, ओम गंगणपते नमो नमः।
आप माता सरस्वती जी का चालीसा या माता सरस्वती जी का तमाम जो स्तोत्र वगैरह आते हैं उनको भी आप ला के बसंत पंचमी के दिन पढ़ सकते हैं। पढ़ने के बाद विधिवत माता की आरती भी गाई जाती है, चालीसा भी गा सकते हैं। जो भी आपको समय के अनुसार जो भी सुविधा हो आप उसको कर सकते हैं। ये जो दीप और धूप हम जलाते हैं इनको भी हम शुद्धिकरण करते हैं ऐसे कुश घास से तीन बार। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमः। इस तरीके से हम माता का पूजन करते हैं। तो सबसे पहले हम हल्दी का तिलक लगाएंगे माँ सरस्वती मैया जी को। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो। हम कलश में भी, यानी ये पीले कपड़े से हम इनको कलश में उड़ाए हैं और लक्ष्मी जी के और दुर्गा मैया जी के पूजन में हम लाल कपड़ा उड़ाते हैं नारियल में। और जैसा कि हम आपको पहले से दिखाए हैं, कलश के पत्तियों को सजाया गया है, इसमें काफी टाइम लगता है, तो आप ऐसे ही सजाना, इसलिए हम पहले से सजा दिए हैं। माँ गौरी मैया को हम हरिद्रा लगा रहे हैं, हल्दी। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। भगवान श्री गणेश जी को भी हल्दी लगाते हैं। ओम गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमः। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय। जैसे आपको मैं हर पूजन में बताई हूँ, ये कलश स्थापना, इसमें सर्व देवी देवता स्थापित हो जाते हैं वरुण जी के साथ साथ। तो कलश स्थापना आप जरूर करिए और विधिवत करिए। अब मैं माँ सरस्वती माता को अक्षत लगाती हूँ पीले चावलों का। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो। ये हम देवी देवता को अक्षत चढ़ा दिए हैं। इसी प्रकार से आप विधिवत पूजन करिए। अब माता को कुमकुम का तिलक करेंगे। ओम माँ सरस्वती नमो, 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 ओम माँ सरस्वती नमो। जय हो महादेवी। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो। जय हो भगवान। इसी प्रकार से हम कुमकुम का भी तिलक लगा देते हैं देवी देवता को। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। ओम गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो। ये मैं दिखाना चाहती हूँ, ये ध्वजा है जो कि पीला है, माँ सरस्वती जी के नाम से है, तो हम पीला ध्वजा बनाए हैं। तो इनका भी पूजन विधिवत, जैसे कलश का होता है पूजन, वैसे ध्वजा का भी पूजा होता है। तो ध्वज में भी हम कुमकुम हल्दी अक्षत फूल सब चढ़ाते हैं। ध्वज का भी पूजन होता है कलश देवता की तरफ। तो ये हम कुमकुम चढ़ा दिए माता को। अब हम माता को फूल माला अर्पण करेंगे माँ सरस्वती मैया जी को। ओम माँ सरस्वती नमो, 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 ओम माँ सरस्वती नमो। माँ सरस्वती मैया जी की जय हो, जय हो माता रानी। माता को हम पुष्प माला अर्पण कर दिए। अब हम ये कलश जी को पुष्प चढ़ाएंगे और कलश को हम विधिवत पुष्पों से सजाते हैं। आप भी ऐसे पत्तियों के सहारे से ऐसे हम ये पुष्पों को लगा के रखते हैं। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो। ओम माँ गौरी नमो, माँ गौरी नमो, माँ गौरी नमो। ओम गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय। कलश देवता जी की जय हो। तो हम भगवान जी को पुष्प चढ़ा दिए। अब हम भगवान श्री गणेश जी को दुर्बा चढ़ा रहे हैं। दुर्बा हम सिर्फ भगवान श्री गणेश जी को ही और कलश जी को चढ़ाते हैं। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो। ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो। भगवान श्री गणेश जी दुर्भाग स्वीकार करो, देवता की जय हो। ओम माँ सरस्वती नमो, माँ सरस्वती नमो, माँ सरस्वती नमो। महादेवी की जय हो, माँ सरस्वती मैया जी की जय हो, भगवान श्री गणेश जी की जय हो। ये रक्षा सूत्र है, ये माँ सरस्वती जी को मैं चढ़ा रही हूँ। ओम माँ सरस्वती नमो, माँ सरस्वती नमो, माँ सरस्वती नमो। महादेवी जी की जय हो। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो। ओम माँ गौरी नमो, माँ गौरी नमो, माँ गौरी नमो। ओम गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो। देवता की जय हो। अब हम माता को ये सब श्रृंगार कर चुके हैं। अब हम माँ को भोग लगाएंगे। तो सबसे पहले हम माता को फल का भोग लगाते हैं। ओम माँ सरस्वती नमो, माँ सरस्वती नमो, माँ सरस्वती नमो। महादेवी फलाहार स्वीकार करो। ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो। कलश देवता भगवान जी जितने भी देवी देवता कलश देवता वास करें उनको सब देवी देवता को भोग स्वीकार हो। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। माता भोग स्वीकार करो। ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो। देवता भोग स्वीकार करो। मैं आपको दिखाना चाहती हूँ ये जितने भी ऋतु फल हैं इनके साथ साथ ये बैर का भी भोग, जो बेर होती है उसकी भी भोग माता सरस्वती जी को लगाया जाता है विशेष रूप से।
आज के दिन भगवान श्री रामचंद्र जी माँ शबरी के हाथ से बैर खा रहे थे। माँ सरस्वती जी को भी भोग लगाते हैं। माँ सरस्वती मैया जी भोग स्वीकार करो। श्री कलश जी, वरुण जी, माँ गौरी मैया, भगवान श्री हरि विष्णु जी, भगवान श्री गणेश जी, देवी देवता भोग स्वीकार करो। माता सरस्वती मैया जी को ये चना फली है, चना बूट बोलते हैं, इनको भी ऋतु फल में मानते हैं, इनको भी चढ़ाएंगे। ओम माँ सरस्वती नमः, ओम माँ सरस्वती नमः, ओम माँ सरस्वती नमः। माते श्री भोग स्वीकार करो। ओम श्री वरुण देवताय नमः, ओम श्री वरुण देवताय नमः, ओम श्री वरुण देवताय नमः, ओम श्री कलशाय नमः, ओम श्री कलशाय नमः, ओम श्री कलशाय नमः। देवता भोग स्वीकार करो। ओम माँ गौरी नमः, ओम माँ गौरी नमः, ओम माँ गौरी नमः। महादेवी भोग स्वीकार करो। ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो। देवता भोग स्वीकार करो। इस फली को भी हम भगवान जी को चढ़ाते हैं, इसको आप भी चढ़ाइए। ये ऋतु फल में आते हैं सब, जैसे शिवरात्रि में चढ़ते हैं वैसे ही बसंत पंचमी पर भी ये सब चीज चढ़ते हैं। ये आम का फूल है, जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। ये आम का फूल है। ये फूल बहुत ही शुभ होता है, अगर आपको मिल सके बसंत पंचमी पर तो जरूर मिलते हैं। ये फूल भी जैसे शिवरात्रि में चढ़ते हैं वैसे माँ को जरूर चढ़ते हैं। और ये बाली है गेहूं की, जौ की या गेहूं की बाली भी चढ़ाया जाता है। इसको भी आप लाइए, पूजन में जरूर चढ़ाइए। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो। ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो। देवता भोग स्वीकार करो। ये सब जो वस्तुएं जो मैं चढ़ा रही हूँ सामग्री, ये बहुत ही शुभ होते हैं। इन सब को माता को जरूर चढ़ाएं, जरूर ही भोग लगाएं। जैसा कि मैं आपको कथा में बताई हूँ, ये केसर युक्त चावल है। इस चावल को जिस पात्र में पकाएं, अच्छी तरह से पकाने के बाद थोड़ा सा इसमें मिश्री या कोई भी शक्कर मीठा डाल सकते हैं आप। उसके ऊपर से थोड़ा सा केसर डाल के थोड़ी देर इसको चला के ढक दें तो ये कलर ऐसे पीला हो जाता है। कुछ मेवा डाल के ये मीठा चावल है, आप बना सके तो इसको बना लीजिए, और नहीं तो आप पीला मतलब बेसन का हलवा भी बना के कन्याओं को जरूर खिलाएं और दान भी दें। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो। महादेवी भोग स्वीकार करो। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो। देवता भोग स्वीकार करो। ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो। ओम सर्वे देवी देवताय नमो, ओम सर्वे देवी देवताय नमो, ओम सर्वे देवी देवताय नमो। भगवान जी भोग स्वीकार करो। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। महादेवी भोग स्वीकार करो। ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो। देवता भोग स्वीकार करो। ये सब भोग विधिवत बनाइए सफाई से और माता को भोग लगाइए।
ये सफ़ेद तिल का लड्डू है जो कि माता को चढ़ाया जाता है। सफ़ेद तिल का लड्डू आप जरूर बनाइए, गुड़ से बना है ये। इसको भी चढ़ा के आप खुद खाइए, अपने आस पड़ोस वालों को बांट के ब्राह्मणों को जरूर दान देना चाहिए। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो। महादेवी भोग स्वीकार करो। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो। देवता भोग स्वीकार करो। ओम श्री वरुण देव जी भोग स्वीकार करो। सर्वे देवी देवता भोग स्वीकार करो। माँ गौरी मैया भोग स्वीकार करो। भगवान श्री गणेश जी भोग स्वीकार करो। देवता की जय हो। ये बेसन का लड्डू है जो कि हम इसको शुद्ध घी में इसका पहले सेव बनाए हैं, फिर गुड़ का पाक बना के इस लड्डू को बनाए हैं। ये भी माँ सरस्वती को पीला वस्तु में आता है, ये इसको भी जरूर चढ़ाना चाहिए। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो। महादेवी भोग स्वीकार करो। कलश जी भोग स्वीकार करो। श्री वरुण देवता जी सर्वे देवी देवताय नमः भोग स्वीकार करो। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। महादेवी भोग स्वीकार करो। भगवान श्री गणेश जी ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमः। देवता भोग स्वीकार करो। ये बेसन का लड्डू है, इसको भी आप बना के चढ़ाइए। ये भी बेसन का ही लड्डू है। इसको जैसे हम आपको एपिसोड में बताए हैं मेवा मगदल, उसी प्रकार से मगज का है मिष्ठान बेसन का, तो इसको भी बना के जरूर चढ़ाइए माता को, शुद्ध घी में भून के इसको भी बनाए हैं। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो। महादेवी भोग स्वीकार करो। ओम श्री कलश जी भोग स्वीकार करो। श्री वरुण देवता जी भोग स्वीकार करो। सर्वे देवी देवता जी भोग स्वीकार करो। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो। देवता भोग स्वीकार करो। इसको हम मगज मेवा बोलते हैं। जैसे हम मगदल मेवा बनाए थे वैसे ये मगज मेवा है कि हम शुद्ध घी में बेसन को भून के, थोड़ा ज़्यादा घी लगता है, और उसके बाद इसमें हम काजू भून के मिलाए हैं। इसको मगज मेवा बोलते हैं। इसको भी माता को ज़रूर भोग लगाइए। ये दूध की बर्फी है जो कि हम घर में बनाए हैं। दूध की बर्फी जो कि सफ़ेद में आता है, इसको भी माँ को ज़रूर भोग लगाएं। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो। महादेवी भोग स्वीकार करो। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो। कलश देवता जी भोग स्वीकार करो। ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो। देवता भोग स्वीकार करो। सर्वे देवी देवता भोग स्वीकार करो। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। महादेवी भोग स्वीकार करो। ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो। भगवान श्री गणेश जी भोग स्वीकार करो। तो ये सब भोग को लगा के जो कि बहुत विधिवत शुद्धता से सफाई से हम बनाए हैं। अब हम जल से भगवान को सींचेंगे, जल चढ़ाएंगे, यानी हम कुश से जल पिलाते हैं देवी देवता को। ओम माँ सरस्वती नमः, ओम माँ सरस्वती नमः, ओम माँ सरस्वती नमः, ओम श्री कलशाय नमः, ओम श्री कलशाय नमः, ओम श्री कलशाय नमः, ओम श्री वरुण देवताय नमः, ओम सर्वे देवी देवताय नमः, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमः, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमः। इस प्रकार से जैसे कि हम भोजन के बाद जल ग्रहण करते हैं, वैसे हम देवी देवताओं को कुश से जल ग्रहण करा देते हैं। उसके बाद हम मुख शुद्धि के लिए तांबुल पत्र यानी पान के पत्तों पर सुपारी, लौंग और इलायची मुख शुद्धि के लिए देवी देवताओं को जरूर चढ़ाना चाहिए, आप भी जरूर चढ़ाइए। तो ये तांबुल पत्र यानी कि पान के पत्ते हैं, दो पान के पत्ते, कभी भी अकेला पान का पत्ता नहीं चढ़ाया जाता है। ये दो लौंग जो कि मैं आपको पहले भी सब पूजा में बताई हूँ, लौंग का ये ऊपर वाला फूल रहे वही उसी लौंग को देवी देवता को चढ़ाया जाता है। और दो इलायची सब देवी देवता को हम चढ़ाएंगे। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो। महादेवी मुख शुद्धि के लिए तांबुल पत्र स्वीकार करो, महादेवी की जय हो। श्री कलश देवता जी, वरुण देवता जी, सर्वे देवी देवताय नमः। हम इसको माँ सरस्वती के नाम से चढ़ाएंगे। फिर हम दो दो सुपारी पान डाल के श्री कलश जी को इसी प्रकार से मंत्र पढ़ के हम चढ़ाएंगे। फिर हम माँ गौरी को और भगवान श्री गणेश जी को चढ़ाएंगे। इसी प्रकार से आप मंत्र पढ़ के और देवी देवता को अर्पण करिए। पान, सुपारी, लौंग, इलायची। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, महादेवी की जय हो। और भगवान श्री गणेश जी को भी हम चढ़ाएंगे। ओम गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो। ये हम थोड़ा सा किनारे रख देते हैं भगवान जी को चढ़ा हुआ। माता को श्रृंगार सामग्री चढ़ाएंगे, जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। ये पीली साड़ी है, जो भी वस्तुएं हैं वो पीली, ये चूड़ी है वो पीली है, और जो भी है कंघी वगैरह, बिंदी पीली नहीं मिल पाई है तो हम लाल बिंदी चढ़ा सकते हैं। ये रुमाल है, तो सिला हुआ वस्त्र माता को नहीं चढ़ाया जाता, तो आप इसको खुद इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने घर में किसी को भी दान दे सकते हैं। ये बिछुआ है चांदी का, इसको हम भी कोई भी बहन बेटी बुआ हो उनको दे सकते हैं, खुद भी पहन सकते हैं। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो। महादेवी सुहाग श्रृंगार समान स्वीकार करो, महादेवी की जय हो। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो।
देवता सुहाग श्रृंगार सामग्री स्वीकार करो। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो, ओम गंगणपते नमो नमो। देवता सुहाग सामग्री स्वीकार करो। प्रभु मैं सदा सुहागन रहूं, आशीर्वाद दो सदा स्वस्थ रहूं। माता आशीर्वाद दो सदा संपन्न रहूं, आशीर्वाद दो। महादेवी सदा हमारे संतान बने रहे, आशीर्वाद दो। हमारा धर्म कर्म बना रहे, आशीर्वाद दो। ये भक्त और भगवान का संबंध सदैव बना रहे, आशीर्वाद दो। माता की जय हो, सर्व देवी देवता की जय हो। तो किसी भी देवी देवता के पूजन में उनके मनपसंद का फूल, फल, सामग्री, उनके जो वो जिस रंग को पसंद करते हैं उस रंग के उनके सामग्री को जरूर चढ़ाएं। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि माता के लिए पीले वस्तुओं का व्यवस्था करके चढ़ाए हैं। तो आप भी इसी प्रकार से मातेश्वरी का पूजा करके माँ को प्रसन्न करके मन चाहा वरदान माता से आप जरूर मांगें। अब हम माता के लिए आरती का प्रबंध करते हैं। आप जैसे मैं कि बताई हूँ, कोई भी चालीसा स्तोत्र वगैरह आप जरूर पढ़ें। ये आरती का ये पांच बत्ती मैं जलाई हूँ, पांच तीन एक जला के कभी भी आरती नहीं किया जाता है। तो आप स्तोत्र वगैरह, जैसे मैं पूजा कर ली हूँ तो मैं स्तोत्र वगैरह पढ़ के नहीं बता रही हूँ, आप अपने अनुसार जो भी आप कंठस्थ हो जाते हैं, कोई अगर पढ़ते हैं रोज तो, और नहीं तो आप वो बाजार से मंगा के आप अलग से भी पढ़ सकते हैं। और उसके बाद ही माता का आप आरती गाएं। तो मैं कह के बता दी हूँ, करके नहीं दिखा रही हूँ। इस प्रकार से आरती को आप सजाएं और आरती हमेशा खड़े होकर गाया जाता है। खड़े होकर आप आरती गाएं और फिर उसके बाद तीन बार आरती को लेकर प्रदक्षिणा करते हैं, यानी तीन बार घूमते हैं। जितने भी देवी देवता हमारे आसपास रहते हैं उन सबकी आरती हो जाती है। मैं आपको आरती का विधान बता रही हूँ। उसके बाद आरती को रख के तीन बार इस प्रकार कुश घास से शांति की जाती है, कि मैं आपको बता दे रही हूँ, ऐसे शांति करके उसके बाद देवी देवता को ऐसे हाथ से प्रक्षालन किया जाता है, इनको धुआं दिया जाता है। ये कपूर है, कपूर को भी हम चावल के ऐसे ढेरी पर रख लेते हैं कपूर को, और फिर हम इसको भी जला के और फिर दक्षिणा वगैरह जितने भी घर के लोग हैं, सदस्य हैं जितने, वो सब आरती लें और दक्षिणा चढ़ाएं। और आरती हमेशा खड़े होकर, माताएं अगर आरती लेती हैं तो आंचल से, और जो पुरुष भाई हैं वो जो भी पहने रहते हैं, जो कि आरती वगैरह हमेशा सिर को ढक के करना चाहिए, पूरा पूजा सिर को ढक के करना चाहिए। तो इस प्रकार से आरती को पहले हम तीन बार से शुद्ध कर लेते हैं, फिर आरती करते हैं। और फिर आरती करने के बाद भगवान को दक्षिणा चढ़ाते हैं और आंचल से आरती को लेते हैं। तो पूरा हम पूजा विधिवत माता का पूजा करके हम आपको दिखाए हैं। अब आरती के लिए ऐसे घुमाया जाता है जिन देवी देवता का आरती कर रहे हो आप, ऐसे घुमा के माँ सरस्वती मैया जी को पहले रखें। जिन देवी देवता का हम पूजा कर रहे हैं उनको पहले रखें। उसके बाद हम कलश जी के लिए रखेंगे। ओम ओम ओम, ये कलश जी के लिए हम रखेंगे। जितने भी देवी देवताओं को हर चीज हम अर्पण किए हैं, उसी प्रकार से हम दक्षिणा भी अर्पण करेंगे। विशेषकर जो हम दक्षिणा चढ़ाते हैं इनको हम अपने घर में इस्तेमाल नहीं करते, इनको जरूर हम ब्राह्मणों को दान देते हैं। ओम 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 माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो। महादेवी दक्षिणा स्वीकार करो। घर में सदैव धन धान भरा रहे, सुख शांति बनी रहे, महादेवी आशीर्वाद प्रदान करो। ओम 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 जय भगवान श्री गणेश जी, दक्षिणा स्वीकार करो। देवता आपकी शुभता सदैव हमारे परिवार पर, हमारे ऊपर बना रहे, प्रभु आशीर्वाद प्रदान करो। इसी प्रकार से सब देवी देवताओं को ओम ओम ओम। ये ध्वज के नाम से हम भी चढ़ाते हैं, क्योंकि ध्वज पर हम फूल मालाएं नहीं चढ़ा सकते हैं, तो हम यहाँ पर हर सामग्री यहाँ पर रख के ध्वज पूजा करते हैं। ये हम दक्षिणा ध्वज को चढ़ा दिए। जितने भी दक्षिणा हैं ये, और कुछ जो हम की हर पूजा में आपको मैं बताती हूँ कि जैसे कि जो भी हम सामग्री भोजन में इस्तेमाल करते हैं उन सारे सामग्री को, जैसे कि माँ सरस्वती जी के पूजन में हम व्रत नहीं रहते हैं और जो भक्त हैं व्रत रह भी सकते हैं, लेकिन हम विशेषकर इनका पूजन ही करते हैं। मैं आपको जैसे कि हर पूजा में बताती हूँ, मैं इत्र नहीं चढ़ा पाई थी, माता को इत्र भी चढ़ाया जाता है हर पूजा में। तो ये इत्र देसी इत्र है, हर पूजा में मैं चढ़ाती हूँ, तो ये माता को मैं चढ़ा रही हूँ। आप भी देसी इत्र सुगंधित आता है पूजा स्थान में जरूर चढ़ाइए। ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती नमो, ओम माँ सरस्वती। ये रुई का फाहा रहता है, उसमें डुबा के हम देवता के सामने रख देते हैं। आप इत्र जरूर चढ़ाइए माता के पूजन में। ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री कलशाय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, ओम श्री वरुण देवताय नमो, सर्वे देवी देवताय नमो। इत्र स्वीकार करो, देवता की जय हो। रुई के फाहा में इत्र को लगा के हम देवता को अर्पण कर देते हैं। ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, ओम माँ गौरी नमो, महादेवी की जय हो। ओम गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो नमो, गंगणपते नमो। देवता इत्र स्वीकार करो। ये वैभवपूर्ण पूजा देवी देवताओं का होता है। ये हर प्रकार से जो भी पूजा हम करते हैं उसमें इत्र भी चढ़ाया जाता है। आप भी इत्र चढ़ाइए। तो सारी सामग्रियों को निकाल के और इन दक्षिणा को भी रख के और जो भी ये प्रसाद चढ़े हुए हैं इनको और कुछ श्रृंगार सामग्री जैसे चूड़ी है कुछ भी, तो वो सब मिला के ब्राह्मणी को या ब्राह्मण के यहाँ जाके दान जरूर देना चाहिए। माता सरस्वती जी का पूजन विधिवत करिए, बच्चों से कराइए और सुबुद्धि मिले। सुबुद्धि होने पर भी सारे जो कष्ट होते हैं, कुबुद्धि के कारण ही झगड़ा लड़ाई जो भी होता है होता है। सुबुद्धि रहे, सदमार्ग पर इंसान चले तो उसका जीवन सरलता से बीत जाता है। माँ का आशीर्वाद आप सब भक्तों को मिले और सब देखने वालों से हमारी यही विनती है कि माता का पूजन विधिवत करिए। तो माँ सरस्वती जी का हमने आपको विधिवत पूजन करके दिखाया है। इसी प्रकार से जो भी पर्व आगे आएंगे वो मैं आपको पूजन हवन करके जरूर दिखाऊंगी। इस बार जो चैत की नवरात्रि आने वाली है तो बहुत सारे बहन भाई देखने वाले बोले थे कि हवन करके दिखाना या हवन के लिए पूरा विधिवत बताना, तो मैं प्रयास करूंगी कि इस बार चैत के नवरात्रि के पहले हवन पूरे विधि से करके दिखाऊंगी। जैसा मैं सरस्वती जी का पूजन दिखाई हूँ, आगे जितने भी पर्व हैं पूरी कोशिश करूंगी सब पर्वों का वीडियो तैयार करके आपको दिखाऊं। आप देखते रहिए आसान जिंदगी। तब तक के लिए नमस्कार।